Hello everyone, welcome to Adda247। कैसे हैं आप सब लोग? तो हमारा जिक्र तो हुआ हर पल फसाने में, तो क्या हुआ जो देर हुई आने में। जी हाँ, आज थोड़ी सी देर हो गई है तो उसके लिए बहुत बहुत माफी चाहूंगा। तो सब लोगों का स्वागत करता हूं इस सेशन में जिसका नाम है english language for CUET PG 2024। सो नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो, केमना छो, कसकाय, जय हिंद जय भारत के साथ शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। एक बहुत ही एनर्जेटिक और एक फन फिल्ड सेशन जहां पर आपको मिलेगी बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन और एक नॉलेज अबाउट दिस सब्जेक्ट, इस टॉपिक जो आज हम करने वाले हैं जो कि है nouns. Good evening, good evening, नमस्ते, फटाफट से आ जाओ बच्चों। यहाँ पे दीपांशी है, अंशिका है, सोनिया, आकांक्षा, राधे राधे, दीपक, सना, नूर, सब लोग हैं। सर क्या एनआईओएस बोर्ड वाले CLAT दे सकते हैं? तो उसमें, अ, उन्होंने लिखा है somebody who is according to जो रेलेवेंट बोर्ड से हैं उससे दे सकते हैं। तो जय हिंद जय भारत के साथ शुरुआत करते हैं। गौरी आ जाओ जी, फटाफट से आ जाओ। क्या बात है, क्या बात है। लेकिन सेशन से पहले फटाफट से सर कोई सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो, झटपट से आ जाओ, झटपट से आ जाओ, सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो, झटपट से यहाँ पर आपके लाइक्स के बौछार हो जाने चाहिए। आ जाओ, प्रणाम प्रणाम प्रणाम। हाँ जी आ जा, लेट हो गए थोड़ा सा, थोड़ा सा काम आ गया था, बस वो करके मैं भागते दौड़ते आया हूं। तभी तो मैंने बोला स्टार्टिंग के सेशन में कि भैया हमारा जिक्र तो हर पल हुआ फसाने में, तो क्या हुआ जो देर हुई आने में। राइट, सो बिल्कुल आ जाइए, प्रणाम, आइए आइए, फटाफट से सेशन को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, सो that हम आगे चलें और प्र-, अ, पढ़ाई करें। लेकिन उससे पहले आपके लिए कुछ चीज लिख के लेके आया हूं। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चल के समुंदर भी आएगा। जी हाँ बिल्कुल, अगर आपके अंदर वो इच्छा है, अगर आपके अंदर वो चाह है कुछ सीखने की, कुछ पाने की, तो आपको पूरी कायनात हेल्प करती है वो पाने के लिए और आपके पीछे लग जाती है, वो साजिश करती है कि आपका सपना पूरा हो जाए। और इसी को हम बोलते हैं मैनिफेस्टेशन। तो मैनिफेस्टेशन में आज तो हम आपके साथ क्या कर रहे हैं, मैनिफेस्टेशन में कि आपको आपका पसंदीदा जो कॉलेज है वो मिल जाए, लेकिन उसके लिए ही फटाफट से सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो। आ, सर बता दीजिए तो हम फॉर्म फिलअप कर दें। आ, सामी, आ, अगर आप थोड़ा सा वेट करें तो towards the end of the session मैं उसकी, आ, साइट खोल के आपको पढ़ के नोटिफिकेशन अच्छे से तब बता दूंगा, ठीक है? तो बिल्कुल चिंता ना करें, ठीक है। चलिए आइए, सो यहाँ पर हम हौसला रख के ही आगे बढ़ेंगे, साथ बढ़ेंगे और एक दूसरे से वादा करते हैं कि हाँ हम लोग आगे चलेंगे। तो आज जो हम टॉपिक करने वाले हैं वो टॉपिक क्या है? वो टॉपिक है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपकी ग्रामर से बिल्कुल बेसिक से आपकी ग्रामर को स्टार्ट करेगा।
और उसको हम बोलते हैं क्या? उसको हम बोलते हैं nouns. जी हाँ, तो आज जो हम टॉपिक करने वाले हैं nouns करने वाले हैं। आपको मैं एक चीज जरूर बता दूं बच्चों कि nouns जो भी चीज हम टॉपिक करेंगे वो टॉपिक का पहले हम एक कॉन्सेप्ट करेंगे और उस कॉन्सेप्ट को करने के बाद हम उसके क्वेश्चंस करेंगे अगली क्लास में, सो that आपको आसानी हो जाए और हम उसकी प्रैक्टिस ऐसे बिल्कुल बेसिक से करते हुए आगे चलेंगे। ठीक है, बिल्कुल समझ में आ रहा है आपको? चलिए, तो nouns होते क्या हैं? The words used to name persons, place, things, animal, feelings are called nouns. तो ऐसे कोई भी वर्ड्स जो आपको नेम, प्लेस, एनिमल या थिंग्स से रिलेटेड कुछ चीज हो, उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम बोलते हैं nouns. आ, काव्या नोट करना है? जी नहीं, नोट नहीं करना है। इस सबको पूरी की पूरी चीजें आपको कहाँ मिल जाएंगी? आपको ये पूरी की पूरी चीजें सीधा सीधा जाके आपके चैनल पे मिल जाएंगी, Telegram पे आप जाके वहां से इसको ले सकते हैं। Good evening Pushpa, good evening, welcome to the session. आ जाओ। अभी भी मैं देख रहा हूं कि सेशन में अभी भी कुछ ना कुछ कमी लग रही है आपके लाइक्स की, फटाफट से लाइक कर देंगे और आगे बढ़ेंगे इसमें। तो यहाँ पर देखते हैं एल्बर्ट आइंस्टाइन है। एल्बर्ट आइंस्टाइन हमारे को क्या बोल रहा है? Was a great scientist. तो यहाँ पर क्या है, ये नेम ऑफ अ पर्सन है। The mouse is afraid of the cat, name of category of animals. Our air cooler is not working, it's a name of a thing. India's army attack the terrorist, तो इंडिया आर्मी, तो ये क्या है? ग्रुप ऑफ सोल्जर्स है, कलेक्टिव नाउन है। ठीक है, हाँ जी काव्या, english की, जी हाँ बिल्कुल वही। उसके बाद gold is used to make ornaments, it's a name of matter और material, it's a name of matter और मटेरियल। ठीक है, it's a name of matter and material, तो वो आप यहां पर कर सकते हैं, तो वो आप यहां कर सकते हैं। उसके अलावा यहां पर अगर आप चीज को देखें तो क्या करेंगे हम, तो क्या करेंगे हम जल्दी से बताइए। आगे लिखा है honesty is the best policy, तो ऑनेस्टी किस तरीके का, ऑनेस्टी किस तरीके का आपका नाउन हुआ, फटाफट से बताओ बच्चों, फटाफट से बताओ कि ऑनेस्टी किस तरीके का नाउन है, जल्दी से बता दो। वेट कर रहा हूं मैं आपके लिए, वेट कर रहा हूं, जल्दी से, किस तरीके का है, जल्दी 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 से बताओ, जल्दी से जल्दी से। सर जी अगर हम CUET में लैंग्वेज में हिंदी चॉइस करते हैं तो क्या डीयू में हिंदी लेते हैं english दोनों? बेटा दोनों में ही सही हो जाता है ना, वो तो आपके बेस उस पर चलता है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है, एब्सोल्युटली बिल्कुल सही। फिर उसके बाद है in all the above examples the highlighted words are naming words, therefore they are nouns. तो ये सारे के सारे जो वर्ड्स हैं ये क्या हो गए आपके, ये nouns हैं। अब इनको nouns को क्लासिफाई किया जाता है अलग अलग चीज में। क्या किया जाता है? अलग अलग चीज में इनको क्लासिफाई किया जाता है। और वो अलग अलग चीज में जो क्लासिफाई किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? इसको समझने के लिए, इसको समझने के लिए मुझे बताओ, आजकल एक ऐसी मूवी चल रही है जिसमें हमारे किंग ऑफ रोमांस है, जिसमें हमारे किंग ऑफ रोमांस हैं, तो फटाफट से उनका नाम बता दो, वो किंग ऑफ रोमांस कौन है? जल्दी से बता दो, वो किंग ऑफ रोमांस कौन है, फटाफट से बता दो, जल्दी से बताइए। आशु भैया की आर्मी, जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी। क्या बात है, जवान एसआरके। और जवान के जो एसआरके थे उन्होंने एक बहुत साल पहले एक चीज बोली थी कि बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। क्या बोला था उन्होंने? बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। तो इस बड़े बड़े देश में ऐसी छोटी छोटी बातें जब होती रहती हैं तो वो क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे। क्या कहते हैं उसे? दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे। और आज हम इसी दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे से हम सीखने की कोशिश करते हैं, हम सीखने की कोशिश करते हैं nouns. ठीक है, हम सीखने की कोशिश करते हैं टाइप्स ऑफ नाउन कैसे होते हैं। तो शाहरुख खान की एक और मूवी थी जिसमें शाहरुख खान ऐसे बोलते हैं, एक लड़की थी दीवानी सी, एक लड़के पे वो मरती थी, कुछ कहना था उसको, जाने किससे डरती थी, जब मिलती थी मुझसे कहती थी रुक कर, ये प्यार क्या होता है, और मैं मैं सिर्फ यही कहता था, क्या आंखें खुली हो या हो बंद, दीदार उनका होता है, है ना। तो यहां पर क्या कहते हैं हम, एक लड़की थी दीवानी सी, एक लड़के पे वो मरती थी। तो जब आप एक लड़का और लड़की के बारे में बात करते हैं तो वो क्या बन जाता है, बॉय एंड गर्ल। तो बॉय एंड गर्ल आप जब किसी भी उसके लिए यूज करते हो, जब आप बॉय और गर्ल नॉर्मली आप किसी के लिए भी यूज करते हो, तो अगर मैं बोलूं काव्या एक गर्ल है और यहां पर निशु नहीं, कोई लड़के का नाम आ जाए फटाफट से आशीष ले लेते हैं, तो आशीष क्या, आशीष एक लड़का है, ठीक है। तो जब आप इनकी बात करते हैं तो लड़का boy is a common noun, क्या बन गया ये, कॉमन नाउन, है ना। और गर्ल जब आपने इसको जनरल किसी के लिए भी यूज करा, जनरल आपने किसी के लिए भी यूज किया, तो ये क्या बन गया, ये बन जाता है कॉमन नाउन।
ये बन जाता है कॉमन नाउन। तो क्लियरली हमें समझ में आता है जब भी हम किसी भी वर्ड को एक कॉमन किसी चीज से संबोधित करते हैं, जो जनरल हम किसी के लिए भी बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं कॉमन नाउन। तो एक लड़का और एक लड़की, एक लड़का और एक लड़की, तो ये क्या बन गए? Common noun. अब इसी लड़का और लड़की को हमने कहा भैया कैसे बुलाएंगे हम इसे मूवी में, तो हमने डीडीएलजे में दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे में हमने इनको कैसे बुलाया, हमने इसको बुला दिया राज और सिमरन। तो ये किसकी प्रेम कहानी हो गई? ये प्रेम कहानी हो गई राज और सिमरन की। किसकी? राज और सिमरन की। जी हाँ, राज और सिमरन ने बिल्कुल लंदन में मिलते हुए और इनके बाबूजी ने गाना क्या गाया, घर आजा परदेसी तेरा देश बुलाए रे। तो ये जब राज और सिमरन हमने इनको एक स्पेसिफिक नाम दे दिया, जब हमने इनको एक स्पेसिफिक नाम दे दिया तो ये क्या बन गए? ये बन गया आपका प्रॉपर नाउन, ये बन गया आपका एक प्रॉपर नाउन। अब जब राज और सिमरन तो ये गए वेकेशन पे, ये गए वेकेशन पे, छोटी चिल्की चलते हुए ट्रेन पे चढ़ गया राज, लेकिन गाड़ी छूट गई सिमरन की, गाड़ी छूट गई सिमरन की। तो राज ने दिया हाथ और सिमरन ने जैसे ही उसका हाथ पकड़ा तो वो साथ पकड़ के कहां पहुंच गए? वो पहुंच गए स्विट्जरलैंड। कहां पहुंच गए वो? वो पहुंच गए स्विट्जरलैंड। और वहां पहुंच के वो पहुंच गए ज्यूरिख। उनकी ट्रेन गई छूट, तो उन्होंने कहा आओ चले कहीं और क्या गाना गाएं, और गाना गाएं, ठीक है, कौन सा गाना गाएं? जरा सा झूम लूं मैं, अरे ना रे ना रे ना, जरा सा घूम लूं मैं, अरे ना रे ना रे ना। उसने कहा ना भाई ना, कहीं हम चलो बस पकड़ के चलते हैं और पाँव पाँव चलते हैं। और वहीं एक आइकॉनिक डायलॉग आता है, वहीं एक आइकॉनिक डायलॉग आता है और वो बोलते हैं बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। तो जब होती रहती हैं तो यहां हमने किसी जगह का नाम लिया, तो जगह का नाम जब हम इसको लेते हैं तो this is place, and place बन गई आपकी स्विट्जरलैंड। हम क्या बन गई? प्लेस बन गई आपकी स्विट्जरलैंड, ठीक है। तो हमने एक नाम लिया कॉमन नाउन, फिर प्रॉपर नाउन, फिर प्लेस के लिए हमने यहां पर लिखा स्विट्जरलैंड, ताकि ज्यूरिख, ठीक है। तो वो ज्यूरिख पहुंच गए और वहां पे हमें पता चला कि प्लेस को भी हम क्या बोलते हैं? नाउन बोलते हैं, है ना। तो अब जब यहां पर वो जगह के जगह में पहुंच गए, यहां पे उनका प्यार बढ़ा, यहां पे प्यार बढ़ा और फिर उन्होंने गाना क्या है, रुक जा ओ दिल दीवाने पूछू तो मैं जरा, राइट। और एंड में इस गाने के शाहरुख खान काजोल को ऐसे धड़ाम से नीचे छोड़ देते हैं और अगले ही सीन में उसके मुंह पे पानी छिड़क देते हैं। तो जब वो पानी छिड़क देते हैं तो उनके बीच में क्या हो जाता है? दोनों के बीच में हो जाती है लड़ाई। दोनों के बीच में क्या हो जाता है? लड़ाई। तो जब लड़ाई होती है, कोई ऐसी फीलिंग होती है जो आपको दिखाई ना दे, जब आपको कोई ऐसी फीलिंग होती है जिसको हम बोलते हैं लव, हम उसको बोलते हैं एंगर, जिसको हम बोलते हैं रोमांस। कुछ भी एक ऐसी चीज जो आपको दिखाई ना दे, सिर्फ फील की जा सके। कोई भी एक ऐसी चीज जो आपको दिखाई ना दे, सिर्फ फील की जा सके, तो उसको क्या बोलते हैं हम? उसको हम बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। क्या बोलते हैं बच्चों? जल्दी से लिख के बताओ मेरी सेना, जल्दी से बता दो मेरी सेना। सर आप बहुत अच्छा पढ़ाएंगे, एग्जाम्पल बहुत मस्त होते हैं sir. Thank you so much Sonia, thank you, thank you so much. बहुत अच्छा लगा मुझे कि आपको अच्छा लग रहा है। तो उसे क्या बोलते हैं हम? Abstract noun. Abstract noun कौन से होते हैं? एनी नाउन जो कि आपको फील हो लेकिन दिखाई ना दे, something that you can not touch but you can just feel. जैसे प्यार आप महसूस कर सकते हो, गुडविल आपको दिखाई नहीं देती लेकिन होती है, आपको गुस्सा दिखाई नहीं देता लेकिन महसूस होता है। ये सारे के सारे चीजें हो जाती हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। और जब एब्स्ट्रैक्ट नाउन से निकल के जब प्यार हो जाता है, प्यार के बाद आ जाते हैं प्रतिष्ठा, अनुशासन, और इसको निकालते हुए सिमरन के बाबूजी। अनिष्का बोल रही है the way you are teaching is so interesting sir, it will be helpful to remember the whole concept. Thank you so much Anshika. Right, so इस चीज में क्या होता है, आप आ जाते हैं उनके बाबूजी। अब बाबूजी कहते हैं चलो वापस चलो, हम इंडिया चलेंगे, और उनके बीच में आ जाती है दरार। लेकिन अपने प्यार को वो आगे बढ़ाते हुए इस काउबेल से, इस काउबेल से वो क्या करते हैं, अपने प्यार की निशानी को वहां पर छोड़ जाती है। और ये काउबेल किस चीज की बनी होती है? ये किसी मटेरियल की बनी होती है, तो इसको हम बोलते हैं मटेरियल नाउन। क्या बोलते हैं? जब कभी किसी मटेरियल की बात हो, जिस मटेरियल से आप कोई चीज बनाते हो, जैसे गोल्ड हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ये सारे के सारे आपके क्या बन जाते हैं? मटेरियल नाउन। क्या बन जाते हैं आपके ये? मटेरियल नाउन। ठीक है। और एंड में जब बिल्कुल पिक्चर खत्म होने वाली होती है तो बाबूजी क्या कहते हैं? जा सिमरन, इससे प्यार करने वाला लड़का तुझे कभी नहीं मिलेगा, जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी। तो हमारी फैमिली जो है वो क्या हो जाती है? वो यूनाइट हो जाती है, एक साथ आ जाती है। तो इस फैमिली को हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं कलेक्टिव नाउन। क्या बोलते हैं? Collective noun. Collective noun क्या होता है? जब आप किसी चीज को एक साथ कंबाइन करके एज अ फैमिली यूज करते हो, जैसे bunch of keys, pride of lions, right, तो उसमें क्या होता है? उसके साथ होता है फैमिली टाइम, और फैमिली होती है कलेक्टिव नाउन। तो इसके साथ ही इस पूरी की पूरी मूवी से हमने अपने types of noun सीख लिए। सो आपके types of noun कौन से होते हैं, जल्दी से मैं रीआइटरेट कर देता हूं। आपके होते हैं कॉमन नाउन, फटाफट से देख लेते हैं। सो कॉमन नाउन कौन से होते हैं? जैसे कि बॉय, गर्ल, फैन, चेयर, ये सारे चीजें है ना। उसके बाद प्रॉपर नाउन कौन से होते हैं? प्रॉपर नाउन आपके हो जाते हैं जब आप इनको नाम दे दो, राज, सिमरन, बजाज, नीलकमल, है ना, ये आपके सारे वो नाम हो गए। ऐसे ही जब आप एब्स्ट्रैक्ट नाउन की बात करते हो, एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होते हैं? Love, hate, kindness, all these. ऐसे ही जब आप मटेरियल की बात करते हो तो मटेरियल हो जाता है आपके आयरन, एल्यूमिनियम, गोल्ड, सिल्वर, ये सारे, ठीक है। उसके बाद क्या आता है? Collective noun is like bunch, school, family, so and and so forth, shoal, ठीक है, ये सारे होते हैं। So this is what we call as love, yes, ये सारे के सारे, these are your types of nouns, these are your types of nouns, ठीक है। Common noun, proper noun, abstract noun, material noun, collective noun. तो जल्दी से बताओ समझ में आया तो बोलो हाँ, जल्दी से अगर समझ में आया मेरी बच्चों पार्टी, मेरी, अ, सेना, जल्दी से बताओ आशु भैया की सेना को समझ में आया, आसान लगा या नहीं, जल्दी से बता देंगे हाँ कि ना। अगर लगा है तो जल्दी से यहां पर आग लगा दो, डिफरेंट, जल्दी से फटाफट से चैट बॉक्स में आग लगा दो और बता दो भैया सेशन कैसा लग रहा है, सेशन में मजा आ रहा है। तो थोड़ी सी जो देर हुई थी उसके लिए माफ कर दिया, उसके लिए माफ कर दिया या नहीं, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ हाँ कि ना। चलिए भाई आगे चलते हैं। तो हमारे काइंड्स, काइंड्स ऑफ nouns कौन से होते हैं? Proper noun, common noun, collective noun, abstract noun और मटेरियल नाउन। ये उनके एग्जांपल्स हैं। प्रॉपर नाउन जैसे persons, APJ Abdul Kalam, M S Dhoni, Kalpana Chawla. Places Kashmir, Thailand, New York. Things, the Times of India, Dettol, Onida. Days and months, Sunday, Monday, June, July. Monuments, Khajuraho, Konark temple, Sanchi Stupa. Rivers, Ganga, Yamuna, Kaveri, Godavari, Nile, Alps. ठीक है, कुछ चीजें जो आपको यहां पर समझ में आ रहा है वो देख, देखेंगे यहाँ पे। वो क्या चीज है यहाँ पे, वो क्या है यहाँ पे, जल्दी से देखेंगे। सेशन को लाइक करते चलेंगे, शेयर करते चलेंगे। सर नाराज ही कहाँ हुए थे जो माफ करे, क्या बात है गौरी, यही तो प्यार है आप लोगों का बस। So proper nouns are not changeable in gender and number, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। Proper nouns always begin with a capital letter, yes ये याद रख लेना कि जब भी हम नाम लिखते हैं तो आप एक कैपिटल लेटर से लिखते हो। They can be used as a subject और an object in the sentence, इनको आप सब्जेक्ट की तरह भी यूज कर सकते हो और ऑब्जेक्ट की तरह भी यूज कर सकते हो। क्या बात है, फटाफट से चलेंगे, आ जाओ फैमिली, जल्दी से चलते हैं। common nouns कौन से होते हैं? जैसे man, boy, girl, women, playground, city, school, box, car, television, chair, fox, leopard, snake, teacher, doctor, scientist, engineer. Common nouns are changeable in number and gender, इनको हम चेंजेबल भी कर सकते हैं और ये नोट करने की जरूरत नहीं है, आप Telegram से जाके इसका पीडीएफ ले लीजिएगा, बहुत आसानी से वहां पर मिल जाएगा। ठीक है, आपको हेल्प भी हो जाएगी। ठीक है, तो ये आपके common nouns होते हैं जो हम ऑलरेडी अभी यहां पर कर चुके हैं। तो भैया जल्दी से समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है, भाई जल्दी से, कितने लोगों को मजा आया, कितने लोगों को लगा भाई कि ये अगर करियर खत्म हो गया मेरा तो गाने का करियर अभी भी बाकी है? जल्दी से बताओ, पोल कर लें इसके ऊपर है भाई। अगर ये करियर खत्म हो गया थोड़ा सा तो गाना घर चला लेगा मेरा। कितने लोगों को ऐसा लगता है, जल्दी बताओ फटाफट से। चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद होता है collective noun. Collective nouns are used for name collections and group of person places like crowd, ठीक है, लाइक क्राउड हो गया आपका, class, crew, bunch, jury, flock, herd, swarm. Change of number is possible in case of collective noun, that is possible, ठीक है। Material noun, flour, cement, iron, steel, wood, ठीक है। There are no plural forms of material noun, this is important. Material noun की कोई भी प्लूरल फॉर्म नहीं होती, नहीं होती। काव्या बोल रहे हैं गाना सुन के तो मजा आ गया, क्या बात है, शुक्रिया शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया भाई। आइए जल्दी चलते हैं। So they are not changeable in number, however if they are used in plural forms their meanings are changed. Yes, आगे चल के आपको एक और चीज बताऊंगा मैं कि कभी-कभी एक नाउन ऐसा होता है जिसका सिंगुलर में मतलब कुछ और होता है और प्लूरल में उसका मतलब कुछ और होता है। विनायक बोल रहे हैं यहाँ पे, आ, अब तो जिंदगी भर याद रहेगा सर, क्या बात है विनायक, शुक्रिया शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। चलिए भाई आगे चलते हैं। तो ये आपके सारे होते हैं। एब्स्ट्रैक्ट nouns क्या होते हैं? Abstract nouns are the names of feelings, qualities, actions, states, ठीक है। सो जैसे honesty, grief, wisdom, bitterness, pleasure, humanity, courage, pain. अब यहां पर आपको एक चीज जो दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, मोटिवेशन कह रहे हैं सर पूरा आग लगा दी, क्या बात है, बिल्कुल आग लगा दो। आ, शर्मिष्ठा बोल रहे हैं सर आप दोनों काम में ही आ, कर लीजिए, पढ़ाने के साथ साथ गाना। अरे वाह क्या बात है, बिल्कुल बहुत अच्छा। अब आप अगर यहाँ देख रहे हैं तो वर्ड्स लाइक ऑनेस्टी में T Y, E F, O M, N E S S, I E S, S E S, ठीक है, I N, ये ज्यादातर ऐसे वर्ड्स होते हैं जो जनरली nouns होते हैं, जो जनरली नाउन होते हैं। तो इससे आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन बनता है, आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। वो एग्जाम में क्वेश्चन क्या है कि कई बार आपको एक सेंटेंस देते हैं, उस सेंटेंस में एक वर्ड को अंडरलाइन करते हैं और आपसे पूछते हैं पार्ट ऑफ स्पीच इस वर्ड का क्या है। तो वो वर्ब भी हो सकता है, वो एडजेक्टिव भी हो सकता है, वो नाउन भी हो सकता है। ये सारी की सारी चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी। तो किस तरीके से आप उस पार्ट ऑफ स्पीच को आइडेंटिफाई करें, that is what they are trying to tell you here. ठीक है जी, चलिए। So Ashok always speaks the truth. So it denotes a thing which we can neither see or touch, but we can only think of. So इसलिए आपका जो एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है वो क्या है? Abstract noun is that thing जो आपको कभी दिखाई नहीं देता, जिसको आप टच नहीं कर सकते, सिर्फ फील कर सकते हो।
आकृति बोल रहे हैं सर आप बहुत अलग तरह से पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छा, thank you so much Aakriti, thank you, thank you so much. चलिए आगे चलते हैं। So abstract noun can be formed by certain changes in the spellings and adjectives, verbs, and generally abstract nouns are treated as singular. एक चीज जरूर याद रख लेना कि इनको जनरली सिंगुलर माना जाता है। जैसे लव को आप लव्स नहीं बोल सकते, ठीक है, तो लव एज अ नाउन, अब लव्स अगर आप लगा रहे हो तो then it becomes a verb, ठीक है, तो वो चीज आप आपको कर सकते हैं। सर हमें एसपी बख्शी की बुक पढ़नी चाहिए? जी बिल्कुल पढ़नी चाहिए, बिल्कुल पढ़नी चाहिए। उसके अलावा नहीं तो रेन एंड मार्टिन भी ले सकते हो, ठीक है, ये बुक भी ले सकते हो, this is very good book. ये मेरे स्कूल में आ, लगी थी, रेन एंड मार्टिन, ये रेन एंड मार्टिन ले लो, बहुत अच्छी बुक है, very nice book Wren and Martin, ठीक है। मैं खुद आईएससी बैकग्राउंड से हूँ, so I studied from Saint Joseph's Academy, और जो भी आज english आती है मुझे थोड़ी बहुत ही, that's all because of the school. So आप ये कर सकते हो, रेन एंड मार्टिन आप कर सकते हो, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Number and gender of nouns. अब यहां पर मैं कुछ चीज आपको आ, बताना चाहूंगा, ठीक है, तो उसके लिए जरा मुझे थोड़ा सा आपका साथ चाहिए होगा। <clears throat> एक सेकेंड रुकेंगे। हम्म, ओके, सो अब आप जब nouns की बात करते हो ना बच्चों, सो nouns में आपके पास कुछ चीज होती है जिसको हम बोलते हैं काउंटेबल nouns, ठीक है, और कुछ होता है अनकाउंटेबल नाउन, ठीक है। तो जैसे ही नाम आपको सजेस्ट कर रहे हैं, ये काउंटेबल क्या होता है, होता है दैट कैन बी काउंटेड, ठीक है, that can be counted, and uncountable में that can not be counted, that can not be counted, ठीक है ना। तो ये चीज आपको यहां से समझ में आ जाएगी। तो ये that is counted and that can not be counted. तो इसमें आपको चीजें समझनी पड़ेंगी कि जब कभी भी कुछ आपके सामने एक ऐसे nouns आए जिनको आप काउंट कर सकते हो, उसको हम काउंटेबल nouns बोलते हैं, और जो हम काउंट नहीं कर सकते उनको हम अनकाउंटेबल नाउन बोलते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर आपको <clears throat> अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहां पे देखते हैं, तो countable and uncountable. Countable nouns are those which can be counted, जो अभी हमने ऑलरेडी बात कर ली है यहाँ पे, ठीक है ना। और अनकाउंटेबल कौन से होते हैं? अनकाउंटेबल वो होते हैं जिनको हम काउंट नहीं कर सकते। तो जैसे house, horse, page, piano, soldier, cow, mirror, ये सारे के सारे are countable nouns. And uncountable nouns कौन से होते हैं? अनकाउंटेबल जिनको आप काउंट नहीं कर सकते, ठीक है। सर ये आपकी वाईटी पे फर्स्ट क्लास है CUET PG के लिए, आकृति नहीं बेटा, कल एक और क्लास ली थी, ठीक है, लेकिन उसमें एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया था, तो आज टेक्निकली पहली क्लास है, टेक्निकली पहली क्लास है। So singular, these nouns can represent only one in number, boy, chicken, books, buffalo, story, and pages, foxes, movies, doctors, heroes, these are plural form, ठीक है। तो इसमें आप चलते हैं वापस जरा हम।
ओके, तो यहाँ पर देखते हैं। अब एक चीज है जो आपको नोट करनी पड़ेगी, वो नोट करने में क्या है, that nouns in their original form, nouns अपनी ओरिजिनल फॉर्म में क्या होते हैं, they are singular, they are singular. ठीक है, क्या है, they are singular. इनको हमें प्लूरल बनाना पड़ता है, इन्हें हमें प्लूरल बनाना पड़ता है। कैसे बनाते हैं इसे प्लूरल, आइए देखते हैं। तो जब कभी आप यहां लिख रहे हैं boy, girl, church, box, lady, ox, child, ठीक है, ये सारे वर्ड्स हैं आपके सामने। अब मुझे इन वर्ड्स का प्लूरल बनाना है, इन वर्ड्स का मुझे प्लूरल बनाना है, तो कैसे बनाएंगे? तो बॉय का क्या बन जाएगा, बॉय का बन जाएगा बॉयज, गर्ल का बन जाएगा गर्ल्स, चर्च का बन जाएगा चर्चेज, बॉक्स का बन जाएगा बॉक्सेस, लेडी का बन जाएगा लेडीज, ऑक्स का बन जाएगा ऑक्सन, एंड चाइल्ड का बन जाएगा चिल्ड्रन, चाइल्ड का बन जाएगा चिल्ड्रन। तो हम कैसे बनाते हैं इनको प्लूरल? आप या तो एस लगा के, या ई एस लगा के, या ई एन लगा के, या फिर आई ई एस लगा के। ये चार तरीके हैं जिनसे आप सिंगुलर से प्लूरल नाउन बना सकते हो, सिंगुलर से प्लूरल नाउन बना सकते हो। जल्दी से बताओ फटाफट से, समझ में आया? जल्दी से बताएंगे भैया, समझ में आया हाँ कि ना? जल्दी से झटपट बता दो बच्चों, बच्चा पार्टी जल्दी से फटाफट से, समझ में आया यस और नो? अगर समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है। तो चलिए आगे चलते हैं फटाफट से। लेकिन उससे पहले आपको चीज बता दूं कि आपके लिए CLAT के लिए भी हम एक BATCH लेके आ चुके हैं, जहां पर हम स्प्रिंट BATCH आपको कराएंगे। उस स्प्रिंट BATCH में हम आपको करवाएंगे तैयारी पूरी सारी की सारी अपने CLAT के एग्जाम की। और वहीं CUET PG के लिए अगर आपको तैयारी करनी है तो उसके लिए आपका लक्ष्य BATCH आ चुका है। और उस लक्ष्य BATCH को जोड़ने के लिए आपको क्या करना है, आपको कोड लगाना है Y713। जी हाँ, Y713 लगाएंगे, पा जाएंगे मैक्सिमम डिस्काउंट। उसी के साथ साथ आपको अगर डाउट सॉल्विंग करनी है तो डाउट सॉल्विंग के लिए आप अभी से हमारी ऐप को डाउनलोड करें, फटाफट से जाइए ऐप को डाउनलोड करिए और यहां देखिए फॉलो करिए english बाय आशीष सर। जी हाँ, english बाय आशीष सर, सर को इसको फॉलो करिए। देखिए मैं आपके लिए हर एक दिन कुछ ना कुछ चीजें डालता रहता हूं इस कम्युनिटी पे, जाके आप इसको फॉलो करिए, आपको डेफिनेटली फायदा होगा। आपके डाउट्स लूंगा मैं, और उसके साथ साथ ही अगर अभी तक आपने Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो जाके आप Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं इस नंबर पे मैसेज कर कर, ठीक है। इस नंबर पे करिए मैसेज और फटाफट से जुड़ जाइए हमारे साथ। उसके बाद जो लोग CLAT 2025 अगले साल के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं उनके लिए भी हमारे पास लॉ का महापैक है। जी हाँ, क्या है? लॉ का महापैक। फटाफट से इस लॉ के महापैक को जुड़िए, आइए हमारे साथ और CLAT 2025 के लिए जुड़ जाइए हमारे साथ कोड लगा के, जो कि है Y713। जी हाँ, Y713 कोड अगर आप लगाओगे बच्चों आपको मिलेगा इस पे मैक्सिमम डिस्काउंट। चाहे आपसे कोई कुछ भी कहे कि आ, अरे सर का नंबर है क्या तेरे पास, तो बिल्कुल ठोक बजा के बोलना हाँ जी नंबर है, ठीक है। आप तो उनसे बात कर सकते हो, कैसे करोगे? नहीं, बिल्कुल बोलो कि हाँ जी करेंगे और वो बिल्कुल हमारी हेल्प करेंगे क्योंकि हम आशु भैया की सेना है। तो आप जाके इससे साथ जुड़ सकते हो। उसके साथ साथ ही हमारे पास CLAT की बुक भी है जो कि आप जाके ले सकते हो। CLAT की बुक भी अवेलेबल है, फटाफट से जाइए, इसका प्राइस कहीं बढ़ ना जाए, फटाफट से इसको ले लीजिए और अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाइए। वहीं CUET PG MHCET के लिए भी आपके लिए लक्ष्य BATCH आ चुका है, जाके लीजिए उसको फटाफट से, कोड लगाना मत भूलिएगा Y713। चलिए अब चलते हैं हम आगे, रूल देखते हैं कुछ nouns के। रूल्स क्या हैं nouns के, आइए। Some nouns always take singular verb. जी हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको समझनी पड़ेगी कि कुछ nouns ऐसे होते हैं जो आ, हमेशा सिंगुलर वर्ब लेते हैं, और वो कौन से सिंगुलर वर्ब होते हैं देखते हैं यहाँ पे। जैसे furniture, news, information, business, mathematics, physics, these are the word जो हमेशा सिंगुलर वर्ब लेते हैं। जैसे अगर आपने कहा होगा फिजिक्स इज एन इंटरेस्टिंग, ठीक है, subject, mathematics is a difficult subject, ठीक है, तो मैथमेटिक्स के साथ इज, फिजिक्स के साथ इज, ठीक है, ऐसे ही business is growing, business is growing. Sir CUET PG की बुक भी कब आएगी? बहुत जल्दी लेके आएंगे, उसके लिए भी काम उस पर भरपूर चल रहा है, ठीक है। Sneha loves to solve the problems of mathematics, so Sneha loves, ठीक है। Ritu wants to implement a big business plan, John has won the basketball game, Dinesh loves to play chess. तो यहां पर ये सारे के सारे आर सिंगुलर वर्ब, ये क्या है? सिंगुलर वर्ब लेते हैं ये सारे के सारे वर्ड्स। ये याद रखने वाली बात है, रूल नंबर वन। अगला रूल देखते हैं, Uncountable nouns are used in singular form only. ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। जो भी अनकाउंटेबल नाउन होते हैं ये हमेशा क्या करते हैं, uncountable nouns are always used in the singular form. जैसे इनडेफिनेट आर्टिकल, इनडेफिनेट आर्टिकल जो होता है ये यूज नहीं होता, ये यूज नहीं होता बिफोर देम। किनके आगे? जितने भी अनकाउंटेबल नाउन होंगे, अनकाउंटेबल के आगे indefinite, indefinite pronoun, sorry article, ये यूज नहीं होता। अब इनडेफिनेट आर्टिकल कौन से होते हैं? ए और एन, ये यूज नहीं होते, ठीक है। They are not used with plural verbs. Much और some are used in place of many for denoting plurality, ठीक है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। जैसे advice, information, hair, luggage, business, work, word, इनके आगे क्या करेंगे? In the sense of promise, message, discussion, mischief, bread, scenery, abuse, vacation, evidence, employment, alphabet, poetry, food, furniture, baggage, fuel, paper, equipment, machinery, material, इनके आगे आप कभी भी प्लूरल नहीं लगा सकते। You can never use plural, ये याद रखिएगा। कुछ लोग होते हैं जो लगा देते हैं जैसे alphabets, so this is wrong, you can not say alphabets, it is alphabet. कुछ लोग बोलते हैं ब्रेड्स ले आओ यार, थोड़ी ब्रेड्स ले आओ, that is absolutely wrong. Loaves of bread लगाओगे या फिर अ लोफ ऑफ ब्रेड, या तो लगाओगे अ लोफ ऑफ ब्रेड या फिर लगाओगे loaves of bread, but you can not say breads, that is wrong. You can not say breads, that is absolutely wrong. Pieces of information, luggages wrong, furnitures wrong, advices wrong. जैसे यहां देखिए, he gave me an information, this is wrong. आप इसके आगे एन नहीं लगा सकते। तो एन क्या हुआ? An is an indefinite article, an is an indefinite article, you can not use this, ठीक है, this is wrong. आगे देखिए, you should be true to your words, यहां पर क्या होगा? You should be true to your word, आपको अपने कथनी पर रहना चाहिए, मैन ऑफ वर्ड, ठीक है। He was punished for committing many mischiefs, many नहीं लगा सकते, तो यहां पे क्या लगाएंगे? He was punished to committing much mischiefs, much, ठीक है, much mischief in place of many mischiefs, तो यहां पर आएगा much mischief, it can not be mischiefs, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं क्योंकि यही छोटी-छोटी चीजें आपसे आपका एक नंबर ले जाएंगी आपके पेपर में, तो इसलिए थोड़ा सा इसको ध्यान में रखेंगे। Young persons dislike the advices of the elderly people, तो यहां एडवाइसेस नहीं लगेगा, use advice in place of advices या फिर पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन या फिर पीसेस ऑफ एडवाइस, ये आपको याद रखना पड़ेगा, चीजें थोड़ा सा याद रखेंगे।
ठीक है, वर्ड्स बेटा वहां पर आप यूज करते हो जब आप लगाते हो, ठीक है, different words. It is not used here when you are using to denote something as a, uh, ये देखो, in the sense of promise, message and discussion. जब कभी आप ये जो वर्ड है ना, इसको किसी प्रॉमिस के तौर पर, किसी मैसेज के तौर पर या किसी डिस्कशन के तौर पे यूज करते हो ना बच्चे, तो आप उसके आगे एस नहीं लगाते, ठीक है। जहां आप उसको अलग तरीके से वर्ड्स, एक सिंगल जो वर्ड होता है ना, एंड मेनी वर्ड्स लगाते हो, वहां आप लगा सकते हो। लेकिन जहां आप एक डिस्कशन के तौर पे, जहां पर देखो, you should be true to your word, मतलब you should be true to your promise. यहां पे आप वर्ड को एज अ प्रॉमिस यूज कर रहे हो, तो प्रॉमिस के आगे आप नहीं लगा सकते, ठीक है। समझ में आ गया आकांक्षा? आकांक्षा झा, समझ में आया बच्चे? ठीक है, जल्दी से बताओ। आपसे क्वेश्चन पूछना हो तो Telegram पे पूछ सकते हैं जी, बिल्कुल पूछ सकते हैं, भर भर के पूछ सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। रूल नंबर टू क्या कहता है? रूल नंबर टू कहता है some nouns are singular in meaning but are used as plural nouns and always use plural. तो कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो दिखने में सिंगुलर होते हैं, लेकिन आप उन्हें हमेशा प्लूरल की तरह यूज करते हो। जैसे for example army, people, society, police, company, cattle, इसको आप कैसे यूज करते हो? आप इनको हमेशा प्लूरल यूज करोगे हमेशा, जबकि ये दिखने में सिंगुलर होते हैं। जैसे यहां पे देखिए, the cattle are grazing in the ground, ठीक है, the army always protects the nation, the people always have the power to vote for the leader, ठीक है। तो इस चीज पे आपको ध्यान रखिएगा। आकृति अभी जैसे मैंने आपको बताया बच्चे कि आपको अगर वो ज्वाइन करना है तो इस नंबर पे आप मैसेज कर दीजिएगा, ज्वाइन हो जाएगा, ठीक है। इसमें देखते हैं, there are some of the collective nouns which are used with plural verbs, cattle, gentry, peasantry, poultry, clergy, people, majority, folk, committee, jury, house, ministry, family, mob, crowd, audience, police team, number, board, staff, public are used with singular verbs when they are used as a body, uh, or group and not as members. तो प्लीज समझ लिए यहाँ पर क्या कहने की कोशिश की जा रही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो अभी मैं आपको समझाने जा रहा हूं। यहां पे आपके पास कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं, यहां पे कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूं पुलिस, अब ये पुलिस जो वर्ड है, ये जब आप एक एज अ बॉडी यूज करते हो ना, एक फैमिली का टर्म यूज करते हो, तो तो इसके आगे सिंगुलर लगेगा। लेकिन जब आप एक इंडिविजुअल के बारे में बात करते हो, इंडिविजुअल में यहां पर हम प्लूरल वर्ब लगाएंगे, ठीक है, प्लूरल वर्ब लगाएंगे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसमें बहुत लोग गलती करते हैं। जैसे cattles are grazing in the field, ये गलत है। You can not say cattles, you have to say cattle are grazing. Majority is in favour of this proposal. अब यहां क्या लिखेंगे? Majority are. Why majority are? Because आप हर एक इंसान के बारे में बात कर रहे हो ना, वोट हर किसी ने दिया होगा, फैमिली की बात नहीं कर रहे हो यहाँ पे, आप यहाँ बात कर रहे हो मेजॉरिटी, मतलब हर एक इंसान को जोड़ के दस लोग हैं, दस में से अगर नौ लोगों ने बोल दिया तो वो क्या हो गया? मेजॉरिटी। तो नौ लोगों ने इंडिविजुअली बोला होगा ना, तो वो प्लूरल हो गया। इसलिए यहां पर क्या लगेगा बच्चे? Majority are in favour of this proposal, majority are in favour of this proposal. Saloni, हाँ जी, ज्वाइन करने के लिए मैसेज कर दीजिएगा, मैसेज कर दीजिएगा एंड you can join, ठीक है। Next, the committee is unanimous. अब यहां देखिए, कमिटी में बहुत सारे लोग होंगे, एक दो तीन चार, और ये सारे के सारे यूनानिमस हैं। क्या है? यूनानिमस, ठीक है। सो यहां पर इसलिए आपको सिंगुलर लगाना है। लेकिन अगर आप इसी को कर देंगे the committee are divided, the committee are divided, तो यहां पर आप आर लगाएंगे। यहां एक क्वेश्चन आया है, सर एक क्वेश्चन है, अभी मैं बीए फिफ्थ सेमेस्टर में हूं, CUET PG LLB के एंट्रेंस दे सकती हूं? बीए फिफ्थ सेमेस्टर में मतलब आप पेपर से पहले सिक्स सेमेस्टर में आ जाओगे बच्चे, पेपर से पहले सिक्स सेमेस्टर में आ जाओगे, फाइनल सेमेस्टर में, तो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स पेपर दे सकते हैं अगर आप सिक्स सेमेस्टर में आ जाओगे तो, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। The peoples of all the country should work for peace. So the peoples of all country, the average Hindu family in India consist of four members, ठीक है। तो इस तरीके से करना है आपको। अब इसको हम दोबारा से समझते हैं, थोड़ा सा इधर देखिए, यहां पर समझिए। अब आपके पास एक वर्ड है कमिटी, ठीक है, ये वर्ड है आपके पास। अब ये कमिटी में एक दो, ठीक है, ये चार लोग हैं, इनको नाम दे देते हैं, इनको नाम दे देते हैं निशु, विनायक, अंशिका एंड प्रियंका। अब अगर ये चारों के चारों, ठीक है, ये बिग बॉस खेल रहे हैं, क्या खेल रहे हैं? बिग बॉस, ठीक है। और बिग बॉस क्या बोलता है? बिग बॉस चाहते हैं कि आप सहमति से एक ये डिसाइड करें कि किसने आज अपना जो टास्क था वो अच्छे से नहीं किया और उसको घर से बेघर किया जाए। तो यहां पर क्या बोला गया है? सहमति से। तो जब सहमति करी तो आप एक बन गए, आप एक यूनिट बन गए। तो जब आप एक यूनिट बन जाओगे तो आप क्या लगाओगे? सिंगुलर वर्ब। क्या लगाओगे? Singular verb. लेकिन जब आप डिवाइडेड हो जाए, नहीं भैया मैं नहीं मानता, मैं क्यों निकलूं, तुम निकलो, तो ये अलग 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 हो गए। जब ये अलग अलग हो गए तो ये सब लोग अपनी अपनी चलाएंगे। जब अपनी अपनी चलाएंगे तो there will be more than one conclusion, है ना, एक से ज्यादा होगा। जब एक से ज्यादा होगा तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? प्लूरल हो जाएगा। और प्लूरल हो जाएगा तो क्या लगेगा? आर। तो आप सेंटेंस क्या बनाओगे? आप बनाओगे committee are divided and committee is unanimous. इस तरीके से आप डिसाइड करते हो कि कब इसमें इज लगाना है और कब इसमें आर लगाना है, कब इसमें इज लगाना है और कब इसमें आर लगाना है। क्या बात समझ में आई तो बोलो हाँ जल्दी से, अगर समझ में आई है तो बोलो हाँ और आग लगा दो चैट बॉक्स में जल्दी से। समझ में आया है तो फटाफट से। सर लक्ष्य BATCH की क्लास कब शुरू होंगी english की? 28 से बेटा, 28 से। समझ में आ गया भाई सबको कि क्या करना है इसमें? ठीक है, चलिए भाई आगे चलते हैं फिर यहाँ पे। तो समझ में आया अब यहाँ पे कि कुछ nouns ऐसे होते हैं, कुछ यहाँ पर वो सिंगुलर वर्ब भी लेते हैं और प्लूरल भी लेते हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो सिर्फ प्लूरल वर्ब लेते हैं, जैसे कि कैटल, कैटल आर ग्रेजिंग, ठीक है, जेंट्री, पेजेंट्री। अभी तो टाइटन की क्लास ही स्टार्ट नहीं हुई है, 28 से होगी, ठीक है बिल्कुल। चलिए आग लगा दो जल्दी से, अगला देखते हैं। यहां कुछ क्वेश्चन है, चलिए भाई बताइए। अब इसमें थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं, थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं। आ जाओ बच्चों फटाफट से, जल्दी बताओ, चलिए फटाफट से। बिल्कुल बिल्कुल चिंता मत करिए बच्चे, बता दीजिए ना कि लैंग्वेज में हिंदी लेने पर डीयू में एडमिशन होगा या नहीं। बेटा अगर सीयूईटी में आपको ऑप्शन दिया गया है कि आप लैंग्वेज हिंदी ले सकते हो या english, तो उससे एडमिशन पे कोई फर्क पड़ना नहीं चाहिए। यूनानिमस का मतलब होता है एकजुट, सहमति। यूनानिमस का मतलब होता है सहमति। Deepanshi, I don't think so that there should be any problem in that, ठीक है। तो देखिए, चलिए पहले वाले में क्या आएगा जल्दी से बताइए।
प्रियंका यादव बोल रहे हैं thank you so much sir YT पे क्लास लेने के लिए। क्या बात है, क्या बात है, आ जाओ आ जाओ भाई, प्यार दिखाओ जल्दी से। लेकिन जल्दी से यहाँ पर मुझे 50 की व्यूअरशिप ला के दोगे ना, जल्दी से जैसे ही 50 की व्यूअरशिप ला के दोगे तो और भी चीजें अच्छे से पढ़ाऊँगा यार, मेहनत करके पढ़ाएँगे साथ में, ठीक है। चलिए, यूनानिमस का मतलब होता है agreed by everyone, yes. So his family, जल्दी से, okay, is next one, the audience, जल्दी से, the audience were, okay, next one, next one, the audience, जल्दी से बताओ बच्चों, जल्दी से बता दो, जल्दी से बताओ, अरे बताओ भाई, जल्दी जल्दी जल्दी, were were were, okay, then next one, the audience dash forbidden to occupy chairs, okay, the audience were, okay, next one, the police has become insensitive, the police, okay, यहां बोल रहे हैं has, next one, the police, the police was were posted all over the route, okay, आप लोग बोल रहे हैं वर, आप लोग बोल रहे हैं were. Next one, the team, the team is are full of high spirits, the team is are full of high spirits, यहां पे क्या आएगा, the team, the team, very good, the team है, and the team is at the top of this competition. अब देखते हैं कि ये कितने लोगों ने सही दिए हैं या गलत दिए हैं, देखते हैं कितने लोगों ने सही जवाब दिया है। अब यहां लिखा है his family dash not agreed this point, तो इसका मतलब है कि अगर वो अग्रीड नहीं हुए हैं, इसका मतलब अग्रीड नहीं हुए हैं तो उनकी डिफरेंट डिफरेंट चीजें हैं, डिफरेंट डिफरेंट चीजें होंगी तो क्या होंगे, प्लूरल होंगे, यूनानिमस नहीं है, एक मत नहीं है उनका। अगर उनका एक मत नहीं है तो यहां क्या होगा, his family Are, is नहीं आएगा यहाँ पे, आर आएगा, ठीक है। His family are not agreed on this, ठीक है, ऑन दिस पॉइंट। सर आपका कोई पर्टिकुलर चैनल है english का? बेटा Telegram पे ज्वाइन कर लो ना बेटा आके। Next one, the audience were spellbound, the audience were spellbound. अब अगर स्पेल बाउंड मतलब सारे के सारे, सारे के सारे मिलके स्तब्ध थे, सारे के सारे मिलकर स्तब्ध थे, तो सब सारे के सारे मिलके स्तब्ध हो गए थे, तो यहाँ पे वर नहीं आएगा, ये होगा वॉज, बिकॉज आप यहाँ पे सिंगुलर एक यूनिट की बात कर रहे हो, you are talking about a unit. So यहाँ पे the audience was spellbound, the audience was spellbound, ठीक है। Next one, the audience were forbidden, the audience were forbidden, बिल्कुल। सो हर एक इन, आ, उसको किया था फॉरबिडन, हर एक ऑडियंस को, तो ये बिल्कुल सही है, हर एक ऑडियंस है, बिल्कुल सही जवाब है। इस पे मैसेज कर दीजिएगा, इस पे मैसेज कर दीजिएगा फटाफट से, तो आप ज्वाइन कर लेगा। The police has become insensitive, the police has, ये अगेन सिंगुलर है क्योंकि आप इसको एज अ यूनिट यूज कर रहे हो कि सारी की सारी police department, the police department has become insensitive, तो बिल्कुल सही है। The police were posted all over the route, all over the route, ये भी ठीक है क्योंकि आप इंडिविजुअल पुलिस मैन की बात कर रहे हो, आप इंडिविजुअल पुलिस मैन की बात कर रहे हो जो कि पूरे जगह पर पोस्टेड थे, जो सारी जगह पर पोस्टेड थे। The team are full of high spirit, हर एक इंसान, हर एक इंसान जज्बे से भरा हुआ है, तो जब अगर जज्बे से भरा हुआ है तो क्या हो जाएगा, आर आ जाएगा, बिल्कुल सही है। And the team is at the top, पूरी की पूरी टीम इस वक्त टॉप पर है, तो यहां इज लगेगा। एक दो तीन चार पांच छह सात, कितने लोगों के आए सेवन ऑन सेवन? कितने लोगों के आए सेवन ऑन सेवन? जल्दी से बता दो, कितने लोगों के आए सेवन ऑन सेवन? जल्दी से, जल्दी से बता दो भाई, ठीक है, ऑलराइट, जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से, फटाफट से।
देखो सर बोल रहे पाँच मिनट और लगेंगे सर को, तो मेरी क्लास पाँच मिनट लेट शुरू होगी, ठीक है, तो आ जाना सारे बच्चे वहां पे।
ये देखा, यही सारे आएंगे, ये सारे, ये पता है कौन है अब?
हाँ यही सारे। कौन?
ये है आर्यन भैया की सेना, ठीक है, आशु भैया की सेना है ये मेरी।
अच्छा अच्छा।
अब ये पूरी सेना भैया लॉजिकल भी पढ़ लेना, ऐसा मत करना, ठीक है, नाक रख लेना मेरी, ठीक है, आ जाओ। तो ये है यहाँ पे सेवन ऑन सेवन किसके आए हैं? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत ही सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। आ जाओ यहाँ पे जल्दी से, चलो आगे चलते हैं। रूल नंबर थ्री बोलता है some nouns are plural in meaning and always use as a plural verb. कुछ ऐसे nouns प्लूरल होते हैं, ठीक है, कुछ ऐसे nouns प्लूरल होते हैं, some nouns are plural in meaning and always used as a plural verb, ठीक है। तो जैसे आपके पास हो गया Suresh ordered a pair of spectacles online which are very costly, तो यहाँ पे क्या हो गया, thanks, scissors, premises, shorts, goods, ये हमेशा प्लूरल होते हैं इन मीनिंग और इनका, अ, जो चीज यहाँ पर, अ, प्लूरल वर्ब में ही यूज होता है, ठीक है, राइट, क्लियर है यहाँ पे। चलिए आगे देखते हैं। The company gifted an employee as a special thanks for his idea. Dairy goods are manufactured from the dairy farm, right. समझ में आ गया यहाँ पे, समझ में आ गया सबको, यस और नो? समझ में आया सबको, यस और नो? जल्दी से बताएँगे, जल्दी से बताएँगे, जल्दी से, जल्दी से बताएँगे, जल्दी से, राइट। सो आज के जो सेशन है उसको हम विराम यहीं देते हैं। अगला जो सेशन, अगला जो सेशन हम ज्वाइन करेंगे जो कि नाउन का कंटिन्यूएशन होगा, उसमें हम करेंगे कुछ क्वेश्चंस और बचे हुए कुछ रूल्स करेंगे। तो आज के सेशन में जो हमने आधा सेशन किया है उसमें हमने types of nouns और हमने उसके अंदर कुछ तीन रूल्स कर लिए हैं। सेशन कैसा लगा आपको फटाफट से बताइएगा मुझे, और अगले सेशन में ये रिवाइज करके आइएगा क्योंकि कुछ क्वेश्चन हम, अ, करेंगे जब यहाँ पर अगले सेशन में आपके साथ आएँगे, ठीक है। तब तक के लिए ऐसे ही ख्याल रखिए अपना, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और वापस आते रहिए कहाँ पर, अपने आशु भैया के साथ। तो यार ये है आपकी आशु भैया की, आ, आर्मी। बिल्कुल रिपीट कर दें, रिपीट बेटा अगली क्लास में करता हूं आके। काव्या सिर्फ ये बोल रहा था कि कुछ ऐसे nouns होते हैं जो कि क्या होते हैं, प्लूरल होते हैं और वर्ब भी प्लूरल लेते हैं, ठीक है। तो चलिए दीजिए मुझे इजाजत, फिर से मिलूँगा अगले सेशन में। ऐसे ही जाते जाते फटाफट से सेशन में क्या करना है आपको, आग लगा देनी है और अपना ध्यान रखना है, राइट। सो जय हिंद, जय भारत, फिर मिलेंगे अगले सेशन में। Take care, bye bye.